दोस्तों नमस्कार, मैं उत्कर्ष द्विवेदी स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel जिसका नाम है टारगेट सिविल सर्विसेज। जय हो। दोस्तों, हिंदी के लिए इसके पहले एक वीडियो और यह वीडियो हमने प्रयास किया है कि दो वीडियोस में समस्त हिंदी व्याकरण को समाहित कर लिया जाए, ऐसा वीडियो बनाने का हमने प्रयास किया है। मेरा यह मानना है और मेरा विश्वास है कि आपके लिए बहुत ही लाभदायक, जैसे कि पहला वीडियो रहा वैसे यह भी रहेगा। उसी का अगले अगले भाग के रूप में इसको आप देखिए, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। निम्न में से तत्सम शब्द कौन है? तत्सम शब्द क्या होते हैं? जो मूल शब्द होते हैं, जैसे संस्कृत से, संस्कृत के जो शब्द होते हैं, मूल शब्द होते हैं, उन्हीं को ज्यों का त्यों जब इस्तेमाल किया जाता है तो तत्सम शब्द कहलाते हैं। तो निम्न में से कौन सा तत्सम शब्द है? और दूसरा क्या होता है? तद्भव शब्द। तद्भव शब्द मतलब विकृत हो जाते हैं। जो मूल शब्द होते हैं उनका प्रयोग न करके उनका जो इस्तेमाल, जो प्रयोग किया जाता है विकृत रूप में किया जाता है, तो वो तद्भव हो जाते हैं। बस यही छोटा सा अंतर है। तो पहला प्रश्न है, निम्न में से तत्सम शब्द है चंचु, आग, उबटन या फिर पलंग। तो दोस्तों चंचु जो है यह तत्सम शब्द है। चंचु जो है मूल शब्द है, तत्सम शब्द है। इसको, इसका तद्भव चोंच के रूप में प्रयोग किया जाता है। तद्भव रूप में या चोंच के रूप में इस्तेमाल होता है। आग जो है तद्भव है, इसका तत्सम जो है अग्नि है। उबटन, उधरतन, उद्धरतन जो है इसका तत्सम शब्द है। पलंग का तत्सम है पर्यंक। तो ये तीनों जो है आग, उबटन और पलंग तद्भव है। चंचु जो है यह तत्सम शब्द है। तत्सम और तद्भव शब्दों को आपको थोड़ा पढ़ना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा कि कौन मूल शब्द है और कौन विकृत है, ठीक है। इसके अलावा कुछ विदेशी शब्द, विदेशी भाषा से लिए गए भी शब्द हैं जो हिंदी में इस्तेमाल किए जाते हैं, ठीक है, विदेशज उनको कहते हैं। निम्न में कौन सा शब्द तद्भव है? निम्न में से कौन सा शब्द तद्भव है? शलाका, हल्दी, सूची या फिर घोटक। यहां पे तद्भव पूछ रहा है, विकृत शब्द पूछ रहा है। तो दोस्तों यहां पर हल्दी जो है यह विकृत है, बाकी घोटक जो है इसको घोड़ा कहते हैं, तद्भव में ये घोड़ा हो जाएगा, मूल शब्द है। सूची, इसका तद्भव सुई होता है। शलाका, शलाका का तद्भव सलाई होता है, ठीक है। तो हल्दी का जो तत्सम होता है दोस्तों हरिद्रा होता है, ठीक है ना। तो बी जो है हल्दी तद्भव है। रूढ़ शब्द क्या होते हैं दोस्तों?
देखिए, बनावट के आधार पे तीन शब्द, तीन प्रकार के शब्द होते हैं। शब्दों की जो बनावट होती है वो तीन प्रकार की होती है, रूढ़, यौगिक और योग रूढ़। कौन कौन से? रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द और योग रूढ़ शब्द। रूढ़ शब्द क्या होते हैं दोस्तों? जिनका अगर अलग अलग जिनको कर दिया जाए, खंड कर दिया जाए, तो उन शब्दों के कोई सार्थक अर्थ न निकले। ठीक है ना, उन शब्दों के कोई सार्थक अर्थ न निकले। जैसे दिन हो गया तो इसको दी और न अलग कर दिए तो दी का कोई अर्थ नहीं, न का कोई अर्थ नहीं, तो ऐसे शब्द रूढ़ शब्द होते हैं। वहीं यौगिक शब्द क्या होते हैं? ये दो रूढ़ शब्दों के मेल से बनते हैं, दो या दो से अधिक रूढ़ शब्द मिलके यौगिक शब्द बनाते हैं। इनका खंड कर देने से दोनों ही शब्दों के अर्थ निकलते हैं, कुछ सार्थक अर्थ निकलते हैं, तो वो यौगिक शब्द होते हैं। वहीं योग रूढ़ क्या होता है? जैसा कि नाम से स्पष्ट है, योग रूढ़ ये यौगिक तो होते हैं दोस्तों, लेकिन ये इनका जो है अर्थ जो है कुछ और होता है। ये अपने अर्थ को छोड़ देते हैं, किसी अन्य अर्थ को संकेतित करते हैं, तो वो योग रूढ़ शब्द होते हैं। तो अब आइए देख लेते हैं उदाहरण के माध्यम से, निम्न में से रूढ़ शब्द कौन से हैं? घुड़सवार, कथासागर, राजकहानी, पीला। देखिए घुड़सवार को अलग करिए, घुड़सवार अलग अलग अर्थ निकल रहे हैं। कथा सागर को अलग करिए, कथा सागर अलग अलग शब्द निकल रहे हैं, अर्थ भी निकल रहे हैं इनके अलग अलग। राज कहानी, राज और कहानी को अलग करिए तो दोनों के अलग अलग अर्थ हैं, तो ये सब यौगिक हो गए। वहीं पीला को यदि देखें तो पी और ला अलग कर दीजिए तो कोई सार्थक अर्थ नहीं निकल रहा है। ठीक है दोस्तों, तो कोई सार्थक अर्थ नहीं निकल रहा है, इसलिए यहां पर पीला जो है वो रूढ़ शब्द हो गया। अब आप यौगिक शब्द इसमें बताइए, निम्न में से यौगिक शब्द कौन से हैं? स्पष्टतः घुड़सवार जो है यौगिक शब्द है, बाकी सब रूढ़ शब्द हैं, अलग करने पर कोई अर्थ नहीं है। निम्न में योग रूढ़ शब्द कौन सा है? कथा सागर, आग बबूला, पंकज या फिर नीला। देखिए कथा सागर, कथा और सागर अलग अलग जो शब्द हैं इनके अर्थ अलग हैं, लेकिन कथा सागर मिलकर के वही अर्थ प्रदान कर रहा है जो इनका कथा का और सागर का अर्थ है। इसी तरह आग बबूला, आग बबूला, इसका कोई तीसरा अर्थ नहीं निकल रहा है, ठीक है ना। नीला या तो रूढ़ शब्द है, ठीक है, इनको अलग करने पर अलग अलग शब्दों के अलग अलग अर्थ नहीं है। लेकिन पंकज को यदि आप देखें तो पंक मतलब कीचड़ होता है, ज से मतलब होता है जन्म लेने वाला, कीचड़ में जन्म लेने वाला अर्थात अर्थात कमल, कमल का पर्यायवाची है ये पंकज। तो ये तीसरे किसी अर्थ को ये संकेतित कर रहा है, तो इसलिए यह डी जो है वो योग रूढ़ शब्द हो जाएगा।
हमको उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा रूढ़, यौगिक और योग रूढ़ शब्द। अब हम उपसर्ग और प्रत्यय देखते हैं। निम्न में से किसमें उत उपसर्ग नहीं लगा है? उपसर्ग क्या होता है दोस्तों? किसी शब्द के पहले आकर के उस अर्थ को विशेषता प्रदान करता है, ठीक है ना। तो उत उपसर्ग किसमें नहीं लगा है? उत्तम में लगा हुआ है, उद्भव में भी लगा हुआ है, नहीं सॉरी उद्भव में नहीं लगा हुआ है, उद्भव में उद, उत नहीं है उद है, उद्भव है। उत्थान में दोस्तों लगा हुआ है, उन्नति में भी उन्नति होती होता है, ठीक, इसमें भी लगा हुआ है। कंफ्यूज मत होइएगा, उन्नति में जो है उत जो है उपसर्ग है, ठीक है, जब जब आप संधि करेंगे तो उन्नति हो जाएगा वो। उद्भव की बात करें तो यहां पर उद उपसर्ग है, उत उपसर्ग नहीं है, इसलिए इसका उत्तर बी होगा, ठीक है। उपसर्ग और प्रत्यय भी आपको दोस्तों थोड़ा पढ़ना पड़ेगा, बुक से प्रैक्टिस कर लीजिए, उपसर्ग प्रत्यय की समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब समझने वाली जो चीज है प्रत्यय है। प्रत्यय में दो तरह के प्रत्यय होते हैं, कृदंत होता है, तद्धित हो, तद, तद्धित होता है, है ना। एक कृत प्रत्यय होता है, एक तद्धित प्रत्यय होता है। कृत प्रत्यय लगाकर जो शब्द बनते हैं उनको कृदंत कहते हैं, तद्धित प्रत्यय लगाकर जो शब्द बनाए जाते हैं वो तद्धितांत होते हैं। प्रत्यय वास्तव में वो शब्द होते हैं जो किसी शब्द के अंत में आकर के उसके अर्थ को विशेष विशेषता प्रदान करते हैं, ठीक है। कृदंत क्या होता है? अर्थात जैसा कि नाम से स्पष्ट है, क्रिया या धातु, क्रिया या धातु के अंत में जो लगता है वो कृदंत, कृत प्रत्यय होता है और जो शब्द बनता है इसे कृदंत कहलाता है। क्रिया या धातु, क्रिया और धातु में अंतर क्या होता है दोस्तों? जैसे क्रिया है कोई, उसमें ना जो लगा रहता है, जैसे बो, बोलना, चलना, इनमें अगर ना आप हटा लीजिए तो जो बचता है वही धातु होता है। तो क्रिया या धातु में जब कोई प्रत्यय लगता है, अंत में जो शब्द जुड़ते हैं उनको कृत प्रत्यय कहते हैं और ऐसे शब्दों को कृदंत कहते हैं। तो बताइए निम्न में से कृदंत कौन सा है? गाने वाला, मानवता, कौरव या फिर कुलीन? निश्चित रूप से यहाँ पे कार्य क्रिया कहाँ है? गाना क्रिया है, तो इसमें जो प्रत्यय लग रहा है वाला, ठीक है दोस्तों, तो ये कृदंत प्रत्यय यहाँ कृदंत यही शब्द है, ठीक है ना। प्रत्यय यहाँ क्या है? वाला है, कृत प्रत्यय वाला है। गाने में अर्थात क्रिया में प्रत्यय लग करके कृदंत शब्द बना रहा है गाने वाला। बाकी सब मानव, कुरु और कुल, ये तीनों जो है संज्ञाएँ हैं दोस्तों। तो संज्ञा के बाद जो है लग रहा है तो इस, ये जो है तद्धित हो गया, ठीक है, ये तद्धित हो जाएगा, कृदंत नहीं होगा। कृदंत के लिए क्रिया के बाद लगना है या धातु के बाद, ठीक। निम्न में से तद्धितांत है, ठीक जैसा कि मैंने बताया कि क्रिया छोड़ करके संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण के बाद जो प्रत्यय लगते हैं वो तद्धित प्रत्यय कहलाते हैं और जो शब्द बनते हैं तद्धितांत कहलाते हैं। तो निम्न में से तद्धितांत कौन से हैं? गाने वाला, यहाँ पे गाना जो है क्रिया हो गई, मिलाप मिलना क्रिया हो गई, उठान उठना जो है क्रिया होती है, वर्ष और वार्षिक क जो है इक यहाँ पर प्रत्यय लग गया है ना, वर्ष में एक प्रत्यय लग गया, वार्षिक हो गया। वर्ष जो है वो क्रिया नहीं है, इसलिए ये जो है दोस्तों तद्धितांत हो गया, ठीक है। तो कृदंत और तद्धितांत में आपको अंतर पता चल गया होगा, कृत प्रत्यय में और तद्धित प्रत्यय में। अब आप कर लेंगे, मेरा विश्वास है। आधा कुंतल गेहूँ में कौन सा, अब विशेषण विशेष देख लेते हैं। आधा कुंतल गेहूँ में कौन सा विशेषण है? आधा कुंतल गेहूँ, निश्चित परिमाण बोधक, अनिश्चित परिमाण बोधक, निश्चित संख्यावाचक, अपूर्णांक बोधक। देखिए गेहूँ की मात्रा के बारे में बात कर रहा है, यह संख्या नहीं दर्शा रहा है, इसलिए यहाँ पर सबसे पहली बात तो स्पष्ट है कि यह परिमाण है, ठीक। आधा कुंतल गेहूँ निश्चित है या अनिश्चित है दोस्तों? ये ये दोस्तों क्या है? निश्चित परिमाण का बोध करा रहा है। आधा कुंतल, कितना गेहूँ? आधा कुंतल गेहूँ, निश्चित परिमाण। अगर यह बताता कि कुछ गेहूँ या अधिक गेहूँ इस तरह से करता तो वह अनिश्चित परिमाण का बोध कराता, तो अनिश्चित परिमाण बोधक हो जाता। यहीं से आपको मैं बता दूँ कि विशेषण जो है मुख्यतः चार प्रकार के होते हैं: गुणवाचक, संख्यावाचक, परिमाणवाचक और सार्वनामिक विशेषण। गुणवाचक विशेषण जो होता है वो गुण की, गुण का बोध कराता है, ठीक है ना, वो गुण के बारे में बताता है, किसी विशेष के गुण के बारे में बताता है। विशेष क्या होता है? जिसकी विशेषता बताई जाती है। विशेषण क्या होता है? जो विशेषता बताता है, ठीक है ना। संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं। तो विशेष और विशेषण दो चीजें होती है। विशेष वह होता है जिसकी विशेषता बताई जाती है, और विशेषण क्या होता है? जो विशेषता बताता है, ठीक है।
जैसे सुंदर व्यक्ति, तो सुंदर क्या है? विशेषता है, तो ये विशेषता बता रहा है किसकी? व्यक्ति की। तो व्यक्ति यहां पे विशेष हो गया और सुंदर क्या हो गया? विशेषण हो गया। यह सुंदर शब्द जो है वो क्या बता रहा है? गुण बता रहा है व्यक्ति का, है ना। तो ये गुणवाचक विशेषण हो गया। संख्यावाचक विशेषण जो होता है दोस्तों वो दो प्रकार का होता है। वो संख्या की, संख्या का बोध कराता है, ठीक है ना, संख्या का बोध कराता है। यह निश्चित और अनिश्चित दो प्रकार का होता है, निश्चित संख्यावाचक और अनिश्चित संख्यावाचक। जो निश्चित संख्यावाचक होता है दोस्तों, जैसे एक, पांच, बारह, ये सब संख्या का बोध करा रहे हैं, निश्चित संख्या का। अनिश्चित संख्या बोध वाचक की बात करें, संख्यावाचक का, तो कई, अनेक, बहुत सारे, ये सब चीजें अनिश्चित हैं, पता नहीं चल पा रहा है कि कितनी संख्या है, ठीक। तो अनिश्चित संख्यावाचक। अगर निश्चित संख्यावाचक की बात करें तो इसके भी कई भेद होते हैं, भेद होते हैं, छह भेद होते हैं इसके। अनिश्चित जो निश्चित संख्यावाचक होता है, जिसमें पूर्णांक बोधक होता है, पूर्णांक मतलब जो पूर्ण अंक का बोध कराता है, एक, दस, सौ, हजार, ठीक, लाख। अपूर्णांक बोधक संख्यावाचक जो होता है, जिसमें अपूर्णांक, जैसे आधा हो गया, पौना हो गया, अपूर्णांक है, पूरा अंक नहीं है, आधा, तिहाई, तिहाई। क्रमवाचक, क्रमवाचक जैसे दूसरा, चौथा, पूछता भी है, याद रखिएगा, क्रमवाचक जो क्रम का बोध कराए, दूसरा, चौथा, पांचवा, छठा। आवृत्तिवाचक, आवृत्तिवाचक जो बार बार होने का बोध, जैसे दुगुना हो गया, तिगुना हो गया, ठीक है, बार बार होने का बोध कराए आवृत्तिवाचक। समूहवाचक अर्थात जैसे तीनों, पांचों, दसों, तो ये सब समूहवाचक है, है ना। प्रत्येक बोधक भी होता है, जिसमें प्रति, हर एक, एक एक, इस ढंग के शब्द जहां आएंगे वहां प्रत्येक बोधक होगा। तो ये सभी निश्चित संख्यावाचक के भेद हैं। आप कहीं नोट कर सकते हैं चाहे तो, बुक्स वहीं मिल जाएगा, हम समझने के लिए आपको बता रहे हैं। तीसरा जो है गुण संख्या हो गया, फिर परिमाणवाचक आता है। परिमाणवाचक भी निश्चित परिमाणवाचक और अनिश्चित परिमाणवाचक दो प्रकार का होता है। निश्चित परिमाण का मतलब जैसे जो निश्चित परिमाण का बोध कराए, जैसे दो मीटर कपड़ा, एक लीटर दूध, यहां पर निश्चित है कि दूध कितना है, एक लीटर है। कपड़े की मात्रा जो है निश्चित है, दो मीटर कपड़ा है। जो अनिश्चित हो गया जैसे अधिक कपड़ा, कम काम, थोड़ा पानी, ये सब अनिश्चित परिमाण बता रहे हैं, ठीक है ना। इनसे पता नहीं चल पा रहा है कि कितना।
और अंत में आता है सार्वनामिक विशेषण। सार्वनामिक मतलब जब संज्ञा के पहले सर्वनाम आए और उसकी संज्ञा की विशेषता बताए। जैसे वह आदमी व्यवहारी है, बता रहा है ना किस आदमी के बारे में बता, आदमी के बारे में बता रहा है, किसी विशेष आदमी के बारे में बता रहा है कि वह आदमी व्यवहारी है, तो यहाँ पे सार्वनामिक विशेषण है ये, ठीक है ना। इसी तरह पूछ लिया जैसे कौन छात्र मेरा काम करेगा, कौन छात्र, यहाँ पे छात्र की विशेषता, कौन छात्र, ठीक, तो यहाँ पे कौन क्या हो जाएगा, सार्वनामिक विशेषण हो जाएगा। तो यहाँ से हमने सभी जितने प्रकार के विशेषण होते हैं उनके बारे में बता दिया। विशेषण विशेष्य अगर एग्जाम में पूछता है तो उसके लिए आपको पढ़ना पड़ेगा विशेषण विशेष्य, ठीक है, लेकिन पहचान आप इस ढंग से कर सकेंगे। इतने विशेषण होते हैं। जैसे ताजमहल अत्यंत सुंदर होता है, इसमें अत्यंत क्या है, गुणवाचक विशेषण है, परिमाणवाचक विशेषण है, संख्यावाचक विशेषण है, या फिर प्रविशेषण है। अभी प्रविशेषण बारे में मैंने आपको नहीं बताया। प्रविशेषण क्या होता है दोस्तों, यह किसी विशेषण की विशेषता बताता है, यह विशेषण के बारे में बताता है, विशेषण की विशेषता बताता है, तो वह प्रविशेषण हो जाता है। जैसे ताजमहल अत्यंत सुंदर, यहाँ सुंदर क्या है, गुणवाचक विशेषण है, ताजमहल का गुण बता रहा है कि ताजमहल सुंदर है, लेकिन इस सुंदर को और ज्यादा विशेषता प्रदान कर रहा है अत्यंत, अत्यंत सुंदर है, तो सुंदर यहां विशेषण की विशेषता बता रहा है, तो यह प्रविशेषण हो जाएगा, ठीक है। अत्यंत जो है प्रविशेषण है, सुंदर यहां पर विशेषण है, ताजमहल विशेष्य है। गजानन में कौन सा समास है, अब समास के बारे में देख लेते हैं सब कुछ। पहले जान लीजिए समास कितने प्रकार के होते हैं। मुख्यतः दो, दोस्तों देखिए छह प्रकार के समास पूछे जाते हैं परीक्षाओं में। अव्ययी भाव, तत्पुरुष समास, बहुव्रीहि समास, द्वंद्व समास, कर्मधारय समास और द्विगु समास, ये छह प्रकार के समास होते हैं। अव्ययी भाव समास की यदि बात करें तो अव्ययी भाव में देखिए मैं ट्रिक्स बता रहा हूं आपको, समास कभी आपका गलत नहीं होगा अगर इस ट्रिक्स, इन ट्रिक्स को आपने अपना लिया तो। अव्ययी भाव समास में दोस्तों पहला पद जो है प्रधान या अव्यय होता है। अव्यय का अर्थ होता है जिसका व्यय न हो, जो नष्ट न हो, ठीक है ना, अव्यय, पहला पद प्रधान होगा। देखिए कुछ आपको ट्रिक्स मैं बता रहा हूं। जो पहला पद होता है अक्सर उपसर्ग आपको मिले तो वहां अव्ययी भाव समास होगा। जैसे प्रतिदिन, यथाशक्ति, यथासंभव, आजन्म, बेकाम, भरसक, इन सब में देखिए आप उपसर्ग आपको मिल रहे हैं, पहला शब्द उपसर्ग रहेगा। इसके अलावा पहला शब्द छोटा रहेगा और कम अर्थ वाला रहेगा, वहीं दूसरा शब्द बड़ा होगा और ज्यादा अर्थ वाला होगा।
ठीक है, पहला शब्द छोटा रहेगा और कम अर्थ वाला रहेगा, दूसरा शब्द बड़ा होगा और ज्यादा अर्थ वाला रहेगा। जैसे क्या हो गया, यथाशक्ति। यथा क्या है, छोटा शब्द है, इसका कम अर्थ है, जैसी शक्ति हो। तो शक्ति यहाँ पर बड़ा शब्द है, बड़ा अर्थ है, ज्यादा अर्थ रखता है। यथा यहाँ पे उपसर्ग भी है, तो दोनों ट्रिक्स एक साथ आपने इस्तेमाल कर ली। यथाशक्ति, प्रतिदिन, यथासंभव, आजन्म, बेकाम, भरसक। इसी तरह एक ही शब्द कई बार यदि आए, जैसे रातों रात, दिनों दिन, हाथों हाथ, ऐसे शब्दों में अव्ययी भाव समास होता है। तो अव्ययी भाव में जो हमने ट्रिक्स बताए इनको याद रखेंगे तो आप कभी भी अव्ययी भाव समास गलत नहीं करेंगे। दूसरा जो समास है दोस्तों, तत्पुरुष समास है। तत्पुरुष समास का यदि भेद आपको बताएँ, तत्पुरुष समास, तत्पुरुष समास दो, दोस्तों आप जो अव्ययी भाव हमने समास बताया इसका ठीक उल्टा समझिए, अर्थात दूसरा पद यहाँ पे प्रधान होता है। इसमें दूसरा पद प्रधान होगा, दूसरा पद छोटा रहेगा और कम अर्थ वाला होगा, वहीं पहला पद बड़ा होगा, ज्यादा अर्थ वाला होगा। जैसे राजपुत्र, गंगा जल। और दूसरी क्या चीज है दोस्तों कि इसमें जो है दूसरा पद छोटा तो होता है, प्रधान होता है। इसके अलावा सबसे अच्छी जो ट्रिक है तत्पुरुष को पहचानने की वो यह है कि बीच में दो शब्दों के बीच में कारक शब्द का लोप हो जाता है। जैसे राजपुत्र हो गया तो इसमें कारक बीच में का जो है राजा का पुत्र होना चाहिए था, तो का का लोप हो जाता है यहाँ पे, राजा का पुत्र, तो का का यहाँ लोप हो जा रहा है, है ना, संबंध कारक का लोप हो जा रहा है। इसी तरह गंगा जल, गंगा का जल, तो यहाँ भी संबंध कारक जो है का था, इसका लोप हो गया है, तो कारक का लोप हो जाता है। तो इस तरह से आप तत्पुरुष समास को जो हमने बताया ट्रिक, इससे पहचान सकते हैं कौन सा समास तत्पुरुष समास है। तत्पुरुष समास इसी चूंकि कारक के अर्थ पर आधार पर हम इसको समझते हैं, इसीलिए जिस तरह से जिस तरह से कारक आपने पढ़ा था कारक में कर्ता कारक, कर्म कारक, करण का, करण कारक, संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण और संबोधन। इसमें कर्ता और संबोधन को छोड़ करके जो छह बचते हैं, कर्म, करण, संप्रदान, अपादान, संबंध और अधिकरण, इतने प्रकार के तत्पुरुष समास भी होते हैं। जहाँ पर को का लोप होगा वहाँ कर्म कारक होगा, कर्म कारक का लोप हो रहा है। जहाँ से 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 का लोप होता है वहाँ करण होगा। जहाँ पर को या के लिए होगा वहाँ संप्रदान होगा। जहाँ पे से अलग होने के अर्थ में होगा वहाँ अपादान होगा। जहाँ का के की रा रे री होगा वहाँ संबंध होगा। और जहाँ में या पर रहेगा वहाँ अधिकरण होगा। तो ये तत्पुरुष के भेद रहे।
तत्पुरुष आपको समझ में आ गया होगा। अब कर्मधारय की बात कर लेते हैं। कर्मधारय दरअसल कर्मधारय और द्विगु दोस्तों ये तत्पुरुष के ही दो प्रकार होते हैं, तत्पुरुष के ही प्रकार होते हैं, लेकिन ये अलग होते हैं। कैसे अलग होते हैं देख लीजिए। कर्मधारय, इसमें भी दूसरा पद प्रधान होता है, लेकिन पहले पद और दूसरे पद में विशेषण और विशेष्य का संबंध होता है। या तो पहला पद विशेषण होगा, दूसरा विशेष्य हो गया होगा, या पहला जो है विशेष हो गया, दूसरा विशेषण होगा, या फिर दोनों विशेषण होंगे या फिर दोनों विशेष्य होंगे। ये चारों ही स्थितियों में कर्मधारय समास होगा। मैं उदाहरण द्वारा समझा देता हूं। जैसे नील गाय, नील गाय अर्थात नीली है जो गाय, गाय की विशेषता बता रहा है नीला, तो गाय जो है विशेष है जो दूसरे स्थान पे है, दूसरा शब्द विशेष है, पहला शब्द नील विशेषण है। इसी तरह चरण कमल, यहाँ पे पहला शब्द विशेषण है, यहाँ पहला शब्द जो है चरण जो है वो विशेष है, दूसरा कमल। तो चरण कमल की बात कर रहे हैं, चरण कमल में कमल दूसरे स्थान पर आया है, यह विशेषता बता रहा है चरण की। कमल विशेषण है और चरण विशेष्य है, यह भी कर्मधारय समास। तो विशेषण और विशेष्य का संबंध है दोनों में। इसके अलावा कभी-कभी दोस्तों दोनों शब्द विशेषण भी हो जाते हैं, जैसे लाल पीला। क्यों आप हमारे ऊपर लाल पीले हो रहे हो, ऐसा करते हैं ना। तो यहाँ पे लाल पीला जो है एक साथ आया है, लाल पीले के बीच और शब्द नहीं है, और होता तो यह द्वंद्व समास हो जाता, दोनों पद प्रधान हो जाते हैं, लेकिन लाल पीला एक साथ है तो यहाँ पर यह कर्मधारय है। शीतोष्ण, जैसे शीत के साथ उष्ण, यहाँ शीत और उष्ण की बात नहीं होती, शीत के साथ उष्ण है तो शीतोष्ण, और बीच में आ गया तो द्वंद्व हो जाएगा। इसलिए कर्म ऐसे शब्द कम ही पूछे जाते हैं, लेकिन जब पूछे जाएँगे तो आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। इसी तरह दोनों विशेष भी हो सकते हैं, जैसे आम्र वृक्ष, आम का वृक्ष, आम्र वृक्ष, आम और वृक्ष दोनों ही यहाँ पर विशेष हैं, ठीक, ठीक है। अब अगला जो है, अगला समास है द्विगु समास। दोस्तों द्विगु समास बहुत ही आसान है समझना, जब संख्या का उपयोग हो, संख्या वाले शब्दों का प्रयोग जहाँ पर हो, ठीक है, और द्वितीय पद प्रधान हो, तो वहाँ जैसे चौराहा हो गया, त्रिलोक हो गया, ये सब जो है द्विगु समास हैं। बहुत आसान है द्विगु समास समझना। बहुव्रीहि की बात करें, बहुव्रीहि समास, इसमें कोई भी पद प्रधान नहीं होता दोस्तों, दोनों पद मिलकर के अन्य किसी तीसरे पद की ओर इशारा करते हैं। जैसे नीलकंठ हो गया, नीला हो कंठ जिसका, अर्थात भगवान शिव। गजानन हो गया, अर्थात गज के समान मुख वाला।
अर्थात गणेश भगवान। तो ये शब्द किसी तीसरे व्यक्ति की ओर इंगित कर रहे हैं, यहां पर बहुव्रीहि समास होगा। द्वंद्व समास की बात करें दोस्तों, द्वंद्व समास भी आसान है पहचानना। पहली बात तो दोनों पद प्रधान होते हैं, अर्थात या तो विपरीत होंगे या तो बराबर महत्व वाले होंगे। इनके बीच और जो है उसका छुपाव होता है, विलुप्त होता है। और शब्द जब आप इन शब्दों का प्रयोग करते हैं तो आपके मन में और अपने आप आ जाएगा, ठीक है, और शब्द आएगा। जैसे दिन रात, दिन और रात, दिन का और रात का समान महत्व है, विपरीत है, दिन रात, ठीक। तो आपको सारे समास मैंने बता दिए, ट्रिक बता दिए, आपको समझ में आ जाएंगे, मेरा विश्वास है। अब सवाल हल कर लेते हैं। गजानन में कौन सा समास है? देखिए गजानन, गज के समान मुख वाला, यदि अर्थ में केवल हम जाएं तो यह कर्मधारय समास नजर आता है, क्योंकि गज जो है आनन की विशेषता बता रहा है, विशेषण है गज, और आनन जो है वह मुख जो है उसकी विशेषता बता रहा है, गज के समान मुख वाला, लेकिन यह किसी तीसरे व्यक्ति की ओर इंगित कर रहा है, तो इसलिए यह बहुव्रीहि समास होगा दोस्तों। अक्सर ऐसे प्रश्नों में कंफ्यूजन हो जाती है, तो बहुव्रीहि समास ही होगा। हाँ, यथाशक्ति में कौन सा समास है? जैसे कि हमने बताया यथा क्या है, यहां उपसर्ग है, ठीक, यथाशक्ति छोटा है, उपसर्ग है, यहां पर क्या होगा? अव्ययीभाव समास होगा, ठीक। कर्मधारय समास की पहचान करें, अब आसान है करना दोस्तों। प्रतिदिन में कौन सा समास होगा? प्रतिदिन में बताइए, मैंने बताया ना, दिन दिन प्रतिदिन, यह अव्ययीभाव समास होगा, ठीक। चर, चंद्रशेखर, इसमें बहुव्रीहि समास होगा, है ना, यह भगवान शिव की ओर इंगित कर रहा है। रात दिन दोनों की समान विस्तृतता है, रात और दिन और बीच में आ रहा है, तो कौन सा समास हो गया? यह द्वंद्व समास हो गया। चरण कमल, चरण के समान कमल, हमने उदाहरण भी बताया, यह कर्मधारय समास हो गया। अब रस के बारे में देख लेते हैं। रस से जो प्रश्न आते हैं दोस्तों, नौ कुल कितने रस हैं पूछे जाते हैं, कुल नौ रस हैं। इसी तरह नौ अस्थाई भाव भी हैं। श्रृंगार रस का अस्थाई भाव रति, हास्य रस का अस्थाई भाव हास, करुण रस का शोक है, रौद्र रस का क्रोध, वीर रस का उत्साह, भयानक रस का भय, बीभत्स का जुगुप्सा, अद्भुत का विस्मय और शांत का निर्वेद रस, और ये हम अस्थाई भाव बता रहे हैं दोस्तों।
इतना पढ़िए, बाकी जो पंक्तियाँ दी रहेंगी उनसे पहचानिए कि वीर, वीरता का किसमें वर्णन किया गया है, किसमें हास्य रस है अर्थात हँसी मजाक है, जिसमें किसमें करुण, जिसमें जिसको पढ़ने से शोक उत्पन्न हो वहाँ करुण रस, जिसको पढ़ने से श्रृंगार का भाव उत्पन्न हो श्रृंगार। इस ढंग से आप बहुत आसान है रस तो पहचानना, कर लेंगे आप। अलंकार की बात करें, अलंकार अक्सर कंफ्यूजिंग हो जाता है, इसलिए यहाँ पर ट्रिक के द्वारा द्वारा आप जान लीजिए छोटे से ही समय में। शब्दालंकार और अर्थालंकार अलंकार के दो भेद होते हैं। शब्दालंकार में मुख्यतः अनुप्रास, यमक और श्लेष अलंकार आते हैं। अर्थालंकार में मुख्यतः उपमा, रूपक और उत्प्रेक्षा अलंकार आते हैं। शब्द अलंकार जैसे शब्द, जैसा कि अर्थ से ही व्यक्त हो रहा है कि शब्द में कोई अलंकार हो, शब्द में विशेषताएँ हों, जहाँ पे शब्दों द्वारा अलंकित किया जा रहा हो किसी कविता को, ठीक। अर्थ मतलब जहाँ पे अर्थ में कुछ अलंकार हो, अर्थ में कुछ विशेषताएँ हो, ठीक। तो शब्द और अर्थ, चलिए देख लेते हैं शब्दालंकार अर्थालंकार एक साथ। अनुप्रास अलंकार क्या होता है? जहाँ पे वर्णों की बार बार आवृत्ति होती है, जो वर्ण होते हैं उनकी बार बार आवृत्ति जहाँ हो वहाँ अनुप्रास अलंकार होता है। जैसे तरन तनुजा तट तमाल तरुवर बहुछाए, यहाँ त शब्द वर्ण का जो है बार बार प्रयोग हो रहा है। अनुप्रास अलंकार के कई भेद होते हैं, देख लेते हैं। छेका अनुप्रास एक होता है जिसमें स्वरूप और क्रम से व्यंजनों की आवृत्ति, यहाँ व्यंजन दिया है देखिएगा, स्वर नहीं दिया है, ठीक है। स्वरूप और क्रम से व्यंजनों की आवृत्ति होती है, जैसे रीझ रीझ रहस्य रहस्य हंस हंस उठे, यहाँ पे स्वरूप और क्रम से, जैसे रीझ का बार बार हो रहा है, रहस्य बार बार आ रहा है, हँसी हँसी बार बार आ रहा है, तो यहाँ पे व्यंजनों की बार बार आवृत्ति हो रही है, स्वरूप और क्रम से छेकानुप्रास होगा। वृत्त्यानुप्रास एक होता है, यहाँ पे व्यंजन की आवृत्ति बार बार होती है, ठीक है। सपने सुनहले मन भावे, स स बार बार आ रहा है, व्यंजन बार बार आ रहा है, तो ये वृत्त्यानुप्रास हो गया। ये ध्यान दीजिएगा, यहाँ शब्दों की आवृत्ति हो रही है व्यंजन के साथ साथ, यहाँ पे व्यंजन की शब्द की आवश्यकता नहीं है, सिर्फ व्यंजन की आवृत्ति हो रही है, तो वृत्त्यानुप्रास हो गया। सूक्ष्म भेद है। लाटानुप्रास होता है जब एक शब्द की आवृत्ति उसी अर्थ में हो किंतु तात्पर्य में भेद हो, अर्थात जब एक शब्द बार बार आए लेकिन उसका तात्पर्य कुछ और हो जाए, ठीक, तात्पर्य में अर्थ तो वही हो लेकिन तात्पर्य कुछ और हो जाए। जैसे कि एक शब्द वही मनुष्य जो मनुष्य के लिए मरे, यहाँ पे मनुष्य शब्द दो बार आया है और दोनों ही मनुष्य का अर्थ मनुष्य ही है, अर्थ तो वही है लेकिन दोनों का तात्पर्य अलग अलग है। एक मनुष्य अलग कार्य कर रहा है, दूसरा मनुष्य अलग कार्य कर रहा है, ठीक है ना।
एक कर्ता है और एक कर्म कारक है। एक क्या है? कर्ता है मनुष्य, और एक मनुष्य क्या है? कर्म कारक है मनुष्य के लिए, ठीक है ना। तो यहाँ पे दोनों का तात्पर्य भिन्न है, लेकिन शब्द वही है, अर्थ वही है, तो वहाँ लाटानुप्रास होगा। श्लेष की, श्लेष का अर्थ होता है दोस्तों, श्लेष अलंकार, श्लेष का अर्थ होता है चिपका हुआ, अर्थात एक ही शब्द में कई अर्थ चिपके हों तो वहाँ श्लेष अलंकार होगा। ये सुबरन को खोजत फिरे कवि व्यभिचारी चोर, यहाँ सुबरन सब एक बार एक बार आया है, लेकिन कवि के लिए उसका अर्थ अलग है, कविता है, व्यभिचारी के लिए उसका शब्द अलग है, अर्थ अलग है, और चोर के लिए उसका अर्थ अलग है। सुबरन को खोजत तो एक ही बार आया है, लेकिन इसमें तीन तीन अर्थ चिपके हुए हैं, तो श्लेष अलंकार होगा। यमक अलंकार की बात करें तो एक शब्द कई बार प्रयुक्त, लेकिन उनका अर्थ भिन्न भिन्न होता है। जैसे कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकाय, या पाए बौराए जग या खाए बौराए। एक कनक का अर्थ सोना है, एक कनक का अर्थ धतूरा है। यहाँ पे कह रहा है एक कनक, जैसे कनक या पाए बौराए जय जग या खाए बौराए। एक को पाकर बौरा जाता है आदमी, पागल हो जाता है, एक को खा के पागल हो जाता है, ठीक। तो कनक शब्द दो बार यूज हो रहा है, लेकिन प्रयोग इसका इनका अर्थ जो है भिन्न भिन्न है। अगर अर्थ वही रहता और लेकिन तात्पर्य भिन्न होता तो वहाँ लोटानुप्रास हो जाता। उपमा अलंकार क्या है दोस्तों? यह शब्द शब्दालंकार का भेद है, यहां शुरू होता है। उपमा अलंकार में समता, तुलना या बराबरी की जाती है किसी किन्हीं दो शब्दों में, ठीक है ना, जिसमें एक उपमेय होता है जिसकी उपमा दी जाती है, एक उपमान होता है जिसे उपमा दी जाए। दोनों में स्पष्ट भेद दिखता है, द्रष्टव्य होता है। इसके अलावा समानतावाचक पद का प्रयोग किया जाता है, जैसे ज्यों, सम या तुल्य, इन सब शब्दों का प्रयोग किया जाता है। जैसे सजल नीरद सी कलकांति थी, कैसी कलकांति थी? नीरद सी, ठीक है ना। यहाँ पे नीरद सी, तो सी यहाँ पर लगा हुआ है, अर्थात समानतावाचक पद लगा हुआ है, यहाँ पर उपमा अलंकार होगा। रूपक अलंकार में उपमेय और उपमान में अभेद तुलना होती है, भेद नहीं रह जाता है। यहाँ पर समानतावाचक पद का प्रयोग नहीं किया जाता है, उपमेय और उपमान एक ही हो जाते हैं। चरण कमल बंदो हरियाई, हरियाई, चरण कमल मतलब चरण के समान कमल होता है, लेकिन यहाँ पे चरण कमल दे दिया गया है, ठीक है ना। तो उपमेय और उपमान में भेद ही नहीं है, तो यह रूपक अलंकार हो जाएगा। उत्प्रेक्षा अलंकार क्या होता है? किसी वस्तु को संभावित रूप से देखना, किसी वस्तु, यहाँ पर संभावना प्रकट की जाती है, जैसे मनु, मानो, जानो, जन्म, इन सब शब्दों का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे मानो हवा के वेग से सोता हुआ सागर जगा, मानो, यहाँ पर संभावना व्यक्त की जा रही है, ठीक है ना। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको हिंदी बहुत अच्छे समझ में आई होगी दोनों वीडियोस में। अच्छा लगे कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।